एक ऐसा प्रश्न है जो बार-बार पूछा जाता है, शादी कब होगी, शादी किस उम्र में होगी, या माता-पिता के द्वारा पूछा जाता है मेरे बेटा या बेटी की शादी होने का, विवाह होने का योग कब बनेगा। तो देखिए, इसे आसानी से दो मिनट में आप अपने नाम या राशि के माध्यम से खुद पता कर सकते हैं कि आपके विवाह होने का, शादी होने का योग किस उम्र में बनेगा, किस समय पर बनने वाला है। तो कैसे पता करेंगे, जानकारी देने से पूर्व बता दूं, जो लोग पहले बार मेरा वीडियो देख रहे हैं और विशेषतः मैरिज से रिलेटेड बिल्कुल सटीक जानकारियां हमेशा पाना चाहते हैं, जैसे आपकी शादी कब, कहां, कैसे होगी, कैसा जीवन साथी मिलेगा और जल्दी से जल्दी शादी का रिश्ता पक्का होने के लिए कौन से चमत्कारी उपाय कर सकते हैं, ऐसी शास्त्र सम्मत जानकारियां हमेशा पाने के लिए आज ही जरूर सब्सक्राइब करिएगा हमारे Jyotish guru ji YouTube चैनल को। सब्सक्राइब करना आपके लिए बिल्कुल फ्री है, लेकिन इससे आपको बहुत ज्यादा फायदा होगा। कोई भी मेरा नया वीडियो आएगा सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिलेगा। आप आसानी से मेरे वीडियो देख सकते हैं, हमेशा निरंतर आप मेरे साथ जुड़े रह सकते हैं। तो चलिए प्रिय दर्शकों, विषय पर चलते हैं। जब किसी भी लड़का या लड़की की शादी विवाह के योग्य उम्र हो जाती है, माता-पिता के द्वारा बार-बार प्रयास करने के बाद भी कहीं पर बात नहीं बनती है, तो ऐसी स्थिति में माता-पिता मानसिक रूप से बहुत ज्यादा परेशान हो जाते हैं और स्वाभाविक है कि ऐसे समय पर बार-बार यह प्रश्न किया जाता है, शादी कब होगी, विवाह कब होगा। तो देखिए, इसे जानने के ज्योतिष शास्त्र में विविध प्रकार के सूत्र हैं, विविध प्रकार के नियम हैं। उनमें से आज मैं आपको एक ऐसा तरीका बताने वाला हूं जिसके माध्यम से आप अपने नाम से, राशि से पता कर सकते हैं कि शादी का योग किस उम्र में बनने वाला है। तो प्रायः सभी लोगों को पता होता है कि अपने नाम के अकॉर्डिंग आपकी राशि कौन सी है। जिस किसी भी लड़का या लड़की की शादी नहीं हो रही, विवाह नहीं हो रहा, उसकी राशि से आपको पता करना है। यदि नाम के अकॉर्डिंग राशि पता नहीं है तो स्क्रीन पर आप यह सारणी देख लीजिए। इसमें जो आपका नाम अक्षर जहां आ रहा हो उसके सामने जो राशि लिखी हुई है वही आपकी राशि है। इस सारणी के माध्यम से अब आपको आपकी राशि पता लग गई होगी। और राशि के बाद कैसे पता करेंगे, देखिए, यदि किसी भी लड़का या लड़की की मेष राशि बनती है और उसकी शादी विवाह के लिए प्रयास किया जा रहा है, बात नहीं बन रही है, तो देखिए शास्त्रीय नियम क्या कहता है, मेष राशि वाले लड़के लड़कियों का किस उम्र में विवाह का योग बनता है। तो शास्त्रीय नियम कहते हैं कि मेष राशि वालों का 22 से 26 वर्ष की आयु के बीच शादी का रिश्ता पक्का होने का योग बनता है। लेकिन देखिए, आज का जो समय है, स्थिति है, परिवेश है, अलग है। बच्चे अपना कैरियर सेट करने के चक्कर में 20, 22, 23वें वर्ष में तो सोचते नहीं है शादी करने के लिए। तो होता क्या है कि प्राय ऐसी स्थिति में बहुत बार यह भी देखा गया है कि जो ये शास्त्रीय गणनाओं के अकॉर्डिंग उम्र निर्धारित की गई है, वह आज के समय परिवेश में कहीं ना कहीं कुछ लोगों के साथ ऐसा भी होता है कि यह जो उम्र मैं बता रहा हूं इससे ज्यादा होने पर भी विवाह नहीं होता है। तो मैं वह भी बताऊंगा जो राशि के अकॉर्डिंग मैं निर्धारित शास्त्रीय उम्र है जो बता रहा हूं, यदि उस उम्र में विवाह नहीं होता है तो उसका क्या कारण बनता है और उसका निवारण क्या हो सकता है, यह भी मैं आपको इस वीडियो के अंत में बताने वाला हूं। तो हमने मेष राशि का जाना, अब हम वृषभ राशि का जानते हैं। वृषभ राशि वाले जो भी लड़का या लड़की है तो उनके विवाह का जो योग होता है वो 24 से 29 वर्ष के बीच में शादी का रिश्ता पक्का होने का प्रबल योग बनता है। लेकिन ध्यान दीजिएगा, ये जो राशि है ये आपकी कुंडली की जो चंद्र राशि यानी कुंडली के अकॉर्डिंग जो राशि बनती है उससे देखेंगे तो इसमें ज्यादा सटीकता पाएंगे। नहीं तो जिन लोगों की जन्म कुंडली नहीं बनी हुई है तो जो बोलता हुआ नाम है, नाम के अकॉर्डिंग जो राशि बन रही है उसी राशि से जानेंगे। मिथुन राशि की बात करें तो देखिए, मिथुन राशि वालों का 21 से 28वें वर्ष के बीच में शादी होने का, विवाह होने का प्रबल योग बनता है। कर्क राशि वालों की जो शादी होती है वह थोड़ा देरी से होने का योग देखा गया है। 28 से 32वें वर्ष में शादी होने का, विवाह होने का योग बनता है। सिंह राशि की बात करें तो 23 से 27वें वर्ष के बीच विवाह होने के योग बनते हैं। कन्या राशि की बात करें तो 22 से 27वें वर्ष के बीच में शादी होने का, विवाह होने का योग बनता है। तुला राशि की बात करें तो तुला राशि वाले जितने भी लड़के लड़की हैं जिनके विवाह के लिए प्रयास किया जा रहा है, बात नहीं बन रही है, तो तुला राशि वालों का 25 से 31वें वर्ष के बीच में विवाह होने का प्रबल योग बनता है। मैं फिर से रिपीट कर दूं, आज की ये जो ज्योतिष शास्त्र, ज्योतिष ग्रंथ जिनमें जो सूत्र लिखे गए हैं वो उस समय स्थिति के अकॉर्डिंग लिखे गए थे। आज का समय परिवेश थोड़ा बदल चुका है, तो मैंने प्राय अनुभव में देखा है कि शास्त्रीय नियमानुसार जो उम्र निर्धारित की गई है वो प्राय अधिकांश लोगों की निकल जाती है और बात नहीं बनती है, क्योंकि अधिकांशतः आज का समय ऐसा है कि लड़का लड़की स्वयं ही नहीं चाहते हैं, पहले अपना करियर सेट करेंगे और ऐसे में बहुत देरी हो जाती है, तो यह भी ठीक नहीं है। फिर मैंने अनुभव में यह भी देखा है कि बहुत ज्यादा उम्र निकल जाए तो फिर आपके लाख प्रयास करने के बाद भी बात नहीं बन रही होती है।
वृश्चिक राशि वालों की हम बात करें तो 28 से 34वें वर्ष के बीच में विवाह होने का, शादी होने का योग बनता है। धनु राशि वाले लड़के लड़कियों के लिए बात करेंगे तो 23 से 28वें वर्ष के बीच में विवाह होने का, शादी होने का योग बनेगा। मकर राशि वालों का 24 से 29वें वर्ष के बीच में विवाह होने का, शादी होने का योग बनेगा। कुंभ राशि वालों का 21 से 28वें वर्ष के बीच में विवाह होने का योग बनता है और मीन राशि वालों का 21 से 30 वर्ष के बीच में शादी होने का, विवाह होने का योग बनता है। अब देखिए, यह जो मैंने राशि के अकॉर्डिंग आपको उम्र बताई है, मान के चलिए कुछ लोगों की उम्र इससे ज्यादा हो गई है और उसके बाद भी शादी नहीं हो रही है, तो इसका कारण आप जरूर समझ लीजिए। किसी भी लड़का या लड़की की कुंडली में यह जरूर आप समझिए, क्योंकि जो किसी भी लड़का या लड़की की शादी कराने के लिए जो जिम्मेदार ग्रह होते हैं वह होते हैं शुक्र, गुरु और मंगल। जो मैंने राशि के अकॉर्डिंग आपकी उम्र बताई है, यह उम्र निकल गई है, बहुत ज्यादा समय हो गया, उसके बाद भी शादी नहीं हो रही है, तो कुंडली में जरूर देखें कहीं शुक्र, मंगल और गुरु पीड़ित तो नहीं है, नीच राशि में तो नहीं है, अस्त तो नहीं है, राहु के साथ तो नहीं है, या कुंडली का जो विवाह स्थान होता है वह कहीं पीड़ित अवस्था में तो नहीं है, कहीं विवाह स्थान में शनि, राहु, मंगल का कोई ग्रहण दोष तो नहीं बना हुआ है। क्योंकि यदि कुंडली में मैरिज हाउस बहुत ज्यादा पीड़ित हो जाए, मंगल, शुक्र और गुरु कुंडली में बहुत ज्यादा कमजोर हो जाए, तो ऐसी स्थिति में लाख प्रयास करने के बाद भी बात नहीं बन रही होती है। तो ऐसी स्थिति यदि कुंडली में है तो किसी अच्छे ज्योतिषी को कुंडली दिखा के जिस ग्रह की वजह से ग्रहण लगा हुआ है, जिस ग्रह की वजह से विवाह बाधा बनी हुई है, उस ग्रह से संबंधित आप उपाय करना, शीघ्र विवाह होने का, जल्दी से जल्दी शादी का रिश्ता पक्का होने का योग बनेगा। तो यह जो मैंने आज के वीडियो में जानकारी दी है, यह एक साधारण जानकारी है जो नाम से, राशि से ज्योतिषीय गणनाओं में जो विवाह की उम्र निर्धारित की गई है वह मैंने आपको बताया। लेकिन इतना ही नहीं है, और भी विविध प्रकार के सूत्र हैं, विविध प्रकार के नियम हैं ज्योतिष में किसी भी लड़का या लड़की का विवाह योग, शादी का योग ज्ञात करने के लिए। तो वह एक ज्योतिषी पूरा कैलकुलेशन करके डिटेल में पूरी उसकी गणना निकाल करके आपको प्रॉपर बता सकता है कि विवाह योग, शादी का योग किस समय पर बनेगा। यदि आप अपने आप से जानना चाहते हैं तो इस विषय पर मेरे Jyotish guru ji YouTube चैनल पर दूसरे वीडियो मिलेंगे, आप उन वीडियोज के माध्यम से भी जान सकते हैं। किसी भी लड़का या लड़की के शादी होने का, विवाह होने का योग जानने के दूसरे अन्य कौन से नियम होते हैं, सूत्र होते हैं। तो मेरा छोटा सा निवेदन है, जो नाम के अकॉर्डिंग, आपकी राशि के अकॉर्डिंग जो विवाह की उम्र का शास्त्रीय जो निर्धारित समय है, यह जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिएगा और ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर जरूर कर दीजिएगा। मेरे द्वारा अपनी जन्म पत्रिका का सटीक ज्योतिष विश्लेषण करवाना चाहते हैं तो जो स्क्रीन पर नंबर दिया है आप मुझे यहां पे संपर्क कर सकते हैं, कांटेक्ट कर सकते हैं। अपने आप से खुद से जानना चाहते हैं शादी कब कहां कैसे होगी तो इस वीडियो को देखने के बाद Jyotish guru ji YouTube channel की प्लेलिस्ट जाके जरूर चेक करना, वहां से लाखों लोग लाभान्वित हो चुके हैं, आपको भी निश्चित रूपेण लाभ प्राप्त होगा। तो आज के लिए इतना ही था। देखते रहिएगा आप हमारा Jyotish guru ji YouTube channel.